भारत में अखिल भारत हिंदू महासवा ने एक मुहिम चलाई है हमारा भारत का कोना कोना कासमी से कन्या कुमारी तक हर जिले हर प्रदेश हर गाओं में हिंदू महासवा का कार करता है जिसको हिंदुत के नाम पर हम लोगों ने संगठित करके कभी बोटों का बटवारा नहीं किया हिंदुत के नाम पर भारतिय जनता पार्टी आंगे थी इसलिए हम लोग चुपचाप थे और भारतिय जनता पार्टी को राजनीत में सपोर्ट करते थे लेकिन जब हमने ये देखा कि बाष्पा का जो हिंदूबाद है वो छद्म भेसी है उनका हिंदूबाद सिर्फ राजणीत से सुरू हो के और राजणीत में खतम हो जाता है तो हमें लगा कि अगर ऐसे मौके पर हम लोग शूप रहे तो जो बास्तविक हिंदुबाद है वो समाप्त हो जाएगा तो उस हिंदुत को जीवित रखने के लिए एक अभियान चलाया गया है आज जिसकी सुरुवात उजयन से की जा रही है मनेश सिंग्चोहान ने पहला कारकम आयुजीत किया है उजयन में और इस तरीके का कारकम लगातार पूरे भारत के हर प्रांत में हर जिले में जाकर हम लोग करेंगे और हमारा उद्देश किसी से राजनेतिक प्रतिदोंदता नहीं है हमारा उद्देश राष्टबाद है, हिंदूबाद है, भारत है तो धर्म है और धर्म है तो भारत है दोनों की मजबूती हमारा सपना है और इसी मुहिम को लेकर हम आगे बढ़ रहे है मोदी जी एक अच्छे मार्केटर है, जैसा हम लोग बचपन में कहानी सुनते थे किसाब अच्छा मार्केटिंग करने वाला ब्यक्ति जो होता है वो गंजे को कंगी बेच देता है तो मोदी जी ने इस कहावत को चरितार्थ किया है, उन्होंने एक गंजा साथ में रखा है और कंगी अथ में हाथ में रखी है, उसके सर पे कंगी फिरते हैं और पूरे भारत को बता देते हैं देखा अमिस्ताय की कितनी बढ़ी आपाटी पड़ी हुई है इन दोनों ने हिंदुत को लेकर अभी धारा 370 का मेटर हुआ साथ धारा 370 के मेटर में सबसे जादा अगर किसी ने तारीप की तो हिंदु महासवाने की जो मुकद में नियायाले के द्वारा होते हैं जैसे राम जनु भूमी तो साब जब नयायाले के द्वारा हो गया तो इसका क्रेडिट मैं नहीं चाहता है कि बीजेपी के पास जाए क्योंकि बीजेपी का इसमें कोई योगदान नहीं है मुझे वो दिन याद है भारत के बच्चे-बच्चे को ये दिन याद होगा जब 1947 से लेकर हिंदू महासाभा राम जनभूम का मुकदमा लड़ रहा था यही लाल कृष्ण आडवानी सहित भारती जनता पार्टी और RSS के प्रमुक नेताओं ने हमारे नेताओं से संपर किया और उनने कहा कि बाई साब आप लोग इस तरीके से मुकदमे लड़ते रहेंगे अगर आप कहें तो इसका हम राजनीती करान कर दें और अपनी सरकार बन जाएगी तो राम जनभूमी का मुकदमा ठीक ठाक हो जाएगा और साब हम लोग साइलेंट हो गए अपनी छाती में इनको बैठा कर पूरे भारत में रथयात्रा निकाली और उस रथयात्रा से इकटा हुए 1400 करोड रुपय यो लोग ड़कार गए जिसका आज हिसाब नहीं है तो 1400 करोड रुपया ये खा गए हिंदुत के नाम पर जो भी प्रखर निता आंगे आता है कहने के लिए थोड़ा सा बुरी बात है लेकिन कहना जरूरी है असोग सिंगल जी को मैंने पत्र लिखा अपने कहा 1400 करोड रुपया जो राम जनभूमी का इकटा हुआ कहा गया असोग सिंगल जी से हमारा बड़ा आत्मिक लगा हो था उन्होंने उसका जवाब दिया और मुझे फोन किया कि पांडे साब मैं आयोध्या जा रहा हूं आप आजाओ आपसे कुछ बात करना है मैं जब आयोध्या गया तो एक गले में वो पीला टाविल रखते थे उन्होंने जो सिला रखी हुई थे उसकी धूल जारनी शुरू कर दी हमने कहा कि यह क्या कर रहे हो बुला पांडे जी मेरा अंतिम सपना है कि कि किसी तरीके से मेरे जिंदा रहते यह मंदिर का निर्मा ब्यक्ति जिसके साथ हमने दो दिन बिताया वो दिल्ली जाता है और अचानक उसकी मौत हो जाती है प्रबीर भाई तोगडिया जिसके पास जेट कटेगरी की सुरक्षा हो जो पिशाप करने बातरूम में जाता है तो पहले बातरूम चेक होता है और वो रोड के किनारे ला हत्या का कारान सिर्फ यह होता है कि उसकी सुरक्षा में कभी कर दी जाती है तो बीजेपी के समय में मैंने यह देखा कि जितने हिंदुबादी प्रखर नेता हुए है उनकी एक-एक करके हत्या कर दी गई अभी दो तारिक को हमारे पास लखनौ से फोन आया हिंडोला थाना कोई पढ़ता है उन्होंने कहा हिंदूला थाना से बोल रहा हूँ पढ़ने साब इसे पत्रा है कि आपकी जान को खत्रा है तो हम नेका क्या करूं तो नें पहाई रिपोर्टिन्ग हमारी हमारे घर की है और सुरक्षा लेने यह जा कर थाने में बैट उ इसलिए थाने में रहूं इस तरीकी का जो इनका दोहरा चरित रहे वो अब हिंदुत्य के लिए हमें लगा कि एक खत्रे के रूप में सामने आ रहा है उस खत्रे से इस देश को बचाने के लिए हम लोगों ने एक मुहिम चलाई है जिसमें सादू संतों सहित देश की युवा का भरपूर सहयोग मिल रहा है और यह अभियान अब रुकने वाला नहीं है